हलो बचो, क्लास 12 स्टार्ट, आप सबने कॉमेंट किया कि आप स्ट्राटजीज के उपर वीडियो बनाओ, क्लास 12 की बेस्ट स्ट्राटजीज जिसको हम एर लॉंग फॉलो करें, तो लास्ट में हमारे 90-95 परसंटेज आएं, और वो वीडियो लेकर हम आगए, पहले से एक ड आप कॉमेंट नहीं करिएगा, चलिए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहला पॉइंट है कि सिलेबस का प्रिंट आउट नाओ, अभी, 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 हम सब एक मिस्टेक करते हैं कि सोचते हैं, सिलेबस वेबस साइट पे पढ़ाई है, सिलेबस के एक ओडिग स्कूल का टीचर पढ़ा ही रहा है, syllabus के according coaching वाले सर पढ़ा ही रहे हैं और यहीं पर हम लोग एक बड़ी mistake कर जाते हैं क्योंकि आज के वीडियो की मेरी एक line है don't depend on anyone हम लोग भी यही सब mistake करते थे होता क्या था कि जो teacher पढ़ा रहा है वही पढ़ रहे हैं, यह हमको लग रहा है कि हमारा यह topic पूरा complete हो गया इसके उपर हमने 200 सवाल भी लगा डाले बड़े खुश बैठे थे, pre-board आया पता चला यह 4 topic पढ़ा ही नहीं इस ही chapter का यह 4 topic पढ़ा ही नहीं और दोस ने उठा के syllabus दिखाया देखो syllabus में था, गलती क्या करते है कि शुरू से syllabus साथ में नहीं रखते है syllabus का print out हाथ में रखिए जब भी एक chapter complete करिए तो syllabus के अंदर underline करिए यह हो गया, यह हो गया, अरे यह point छूट गया यह मेरे teacher ने पढ़ा है नहीं होता है कई बार, कई बार होता है वो syllabus से point to point उठा के बनाया जाता है, syllabus से point to point syllabus से लिखिवी line जो heading होती है वो उठा के questions में आती है कई बार हम लोग heading भी छोग देते हैं कि यह चीज़ पढ़ ही नहीं तो syllabus का print out रखो underline करते वे चलो, बहुत मज़ा आएगा बहुत मज़ा आएगा, feel आएगा कि हाँ यह chapter complete हो गया, पूरा underline हो गया अच्छा, एक और तरीका इस चीज़ को करने का वो है कि NCRT की textbook follow करो, ठीक है reference book आपको follow करने ही competition के लिए आपकी मरजी, वीडियो में बता रहा हूँ अभी board के लिए तो NCRT की textbook शुरुआत से follow करो, एकदम topic wise इसमें क्या है कि syllabus अपने आप पूरा cover हो जाएगा कोई point छूटेगा नहीं कई बचे आप CBSC board के नहीं है तो आपके board की जो भी main stream किताब है उसको use करो, साथ में syllabus underline करो वो सबसे best है ठीक है, reference book आपकी मरजी next बात है कि monthly weekly, daily goals goal setting, goal setting is very important throughout the year goal setting आप शुरू करते हो October में जाके, बहुत लेट हो जाता है अभी से, अपने syllabus का break up करो syllabus बहुत बढ़ा है उसको छोटे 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 पार्ट में तोड़ो यही तो physics हमें सिखाती है कोई बड़ा सा question आता है, हम क्या करते हैं क्या करते हैं, उसको छोटे-छोटे concept में तोड़ते हैं फिर छोटे-छोटे पार्ट को solve करके final answer निकालते हैं तो अपने syllabus को break करो months में तोड़ो, weeks में तोड़ो, रोज तोड़ो daily goals बनाओ, आज रात को पिन से अपने डाइरी में, एक पेज में लिख के सो कि कल ये complete करना है अब क्या होता है ना, monthly goals भी अच्छी होते हैं, बट साथ में daily goals होना important है, पूछो क्यों अब मालनो monthly goal बनाया कि एक महिने में ये करेंगे, होता क्या है, शुरू के एक हफते कुछ किया ही नहीं, चलो अगले हफते कर लेंगे अगले हफते नहीं किया, इसके अगले हफते कर लेंगे इसमें टालने का चांस ज्यादा होता है इसमें भी टालने का चांस होता है कि Monday Tuesday नहीं पढ़ा, अब बचे हुए पांच दिन पढ़ लेंगे, यहां टालने का चांस नहीं है, daily goals में यहां डालने का चांज सबसे कम होता है, एक चीज तुम समझ लो, तुमारे पास यहां से 10 months है, April, May, June, July, August, September, October, November, December, Jan, मैं Jan को भी गिन रहा हूं, pre-board आ जाते हैं, 10 months दिख रहे हैं याद से मुझे, और हर महिने में 30 दिन का हिसाब लगा लो, तो 300 दिन है, मज़ा आया, मेरा टीचर था, क्लास 10 का, गौरा गॉयल सर, वो यह चीज रोज करवाते थे हम लोगो, कि आज एक दिन कम हो गया, आज दो दिन कम हो गया, तो हम नहीं कह रहे हैं कि रोज करो, बट इस चीज को दिमाग में एक बर रखो तो कि 300 दिन है, तुमको लग रहा है, एक साल एक साल न साल परसंटेज, तीन दिन गये, एक परसंट गया, ऐसे समझो, तो आप सोच रहो ना, अगले महीं ने से पढ़ेंगे, तीस दिन चले गया, दस परसंट चला गया, इस चीज को फील करो, सलेबस को ब्रेक करो, अपने गोल्स बनाओ, अपनी डैरी में लिखो, जैसे माल लो कि लिख लो ये बात, भाई साब, यहाँ से नंबर आते ही आते हैं, ठीक है, टीचिंग एक्स्पिरियंस, प्रिविएस येर पेपर, बोर्ड के प्रिविएस येर पेपर, खरीद लो, चैप्टर वाइस खरीद लो, और शुरुवात में खरीद लो, बच्चे पहुसते हैं ये खरीदने नवेंबर में, एक चाप्टर आपने पढ़ा, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, मैक्स हो, एक चाप्टर आपने पढ़ा, कंप्लीट हो गया, अब उसके प्रिविएस येर में जितने भी सवाल आएं हैं, सब लगा डालो, और वो तभी लगा पाओगे, जब च चाप्टर वाइस किताब खरीद लीजे, जिसमें एक एक चाप्टर से कितने सवाल आएं हैं, आपको मिल जाएं, अब उसी चाप्टर की जैसे मालो, आपने एलेक्ट्रिक चार्जे एंड फील्ड के आपने 100-100 सवाल लगा लिए, और आपने बोर्ड के प्रिवेस येर के स अठालो, अपने आप तुमारे 70 में से 50 नंबर कंफर्म, तो बहुत इंपोर्टन है कि प्रिवेस येर कॉश्टन सॉल करो, लेंग्वेज चेंज करके आजाता है, इस इस दी बहुत बहुत लास्मे करते हैं, और टीचर्स भी नी फॉलू कर आते हैं, बहुत लास्मे करते ह If you are preparing for your board examination, तो शुरू से ये चीज करते हुए, चाप्टर खतम हुआ, साथ में सवाल लगा लो, तुम्हें confidence आएगा कि हाँ, इसके मैंने प्रिवेस येर सवाल लगा रखे हैं, इवन तो हैं first term में भी question यहां से मिलेंगे, first term, second term, mid terms, next is your own proper notes, proper का मतलब यह नहीं कि पर निकाला, इसमें लिख लिया, इधर से copy मांग लिया, बंटी तुम कोपी लिख रहे हैं, बैटके बस teacher को दिखाने के लिए कि हमारे पास copy है, किसी को बेकूप मत बन और teacher को बेकूप बनाने के लिख रहे हो, अपना सोचो, जब end आएगा तो इधर भागो कि भाई notes दो बाई notes दो, चलो, तुम्हें मिल भी गए notes, बट दूसरे के notes से कभी वो feel नहीं आता जो अपने notes से आता है, अपने notes से ना, चीज एक दम बढ़ी यहां से दिल में जाती है, revision बहुत प्यारा होता है अपने notes का, खुद लिखा होता है ना, sequence भी पता होता है, तो notes छोट रहे थोड़ी कड़ी लगे कि लास्में इस बारें बात करने वाले हैं, तो from beginning अपने notes खुद बनाओ, किसी पर depend मत करो notes के लिए, कि इसके notes लेंगे, लास्में उससे notes हम बढ़ो कर लेंगे, मेरी website आएगी है, मत सोचो कि इसके बारें बात कर रहे है, next is attention to all subjects, this is the biggest mistake I have seen all my students doing, औ math पढ़ो, bio पढ़ ले हो, computer application नहीं देख रहे, Hindi नहीं देख रहे, physical education नहीं देख रहे, English नहीं देख रहे, जो भी आपके subjects हैं, उन पे भी ध्यान दो, होता क्या है कि कुछ subjects बहुत scoring होते हैं, for example, computer application is very scoring, physical education is very scoring, पर आप उसको पढ़ना श्टार्ट करते हो, क्दमेंड में छे नमबर बहुत important होते हैं, बहुत important होते हैं, percentage एक बढ़ जाएगा, दो बढ़ जाएगा, वहाँ पर देख, बहुत important होते हैं, 6-7 नमबर, तो इन तरह के subjects को कभी ignore मत करो, attention to all subjects, हफते में एक हफते में हर subject कम से कम एक बार तो देख लो, ऐसा नहीं कि एक महीना पुरा प once a week, week में एक दिन तो सारे subjects हो जाने चाहिए, ना एक एक दिन, कभी ना कभी तो उसको छूलो, scoring होते हैं, क्यों छोड़ रहे हैं, उसमें कम पढ़ाई में ज्यादा number मिल रहे हैं, थोड़ा सा उस पर ध्यान देना है, ठीक है, अब उसमें मजा क्यों नहीं आता, कवोगे स उसमें मजा नहीं आता, क्योंकि आप उसको छोड़ रहे हो, लास में पढ़ोगे तो मजा कैसे आएगा, इंटरेस्ट अभी आएगा जब उसको आप regular पकड़ोगे, तो scoring subject को मत छोड़ो, इसमें number 10 बढ़ाऊगे, उदर percentage दो बढ़ेंगे, और इसमें 10 बढ़ाना असान हो आगे आते हैं, regular revision, which is very, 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 very important, regular revision, एक चापकर पढ़ा, उसके 200 सवाल किये, और बोड में उसका जब पहुचे, तो उसका सवाल नहीं हुआ, क्योंकि लास में revise नहीं कर पाए, regular revision, आपका week में एक दिन होना चाहिए, जिस दिन आप किसी की बात नहीं सुनोगे, सिर्फ और सिर्फ revise करोगे, हफते में जितनी चीज पढ़ी उसको, एक दिन होना चाहिए, Saturday हो, Sunday हो, Friday हो, कुछ भी हो, एक दिन आप सिर्फ उन चीजों को revise करो, जो इस हफते आपने पढ़ी, फिर उनके बनाओ super short notes, एक copy हो गई physics की, revision notes के hello, super short notes, एक chemistry की, एक maths की, bio की, English की, ये कहां से बनाओगे, ये बनाओगे आप अपने proper notes से, अपने notes से, इसमें आप क्या include करोगे, इसमें आप जिसे notes अपने बनाएं, मालो एक chapter का notes 30 पनने का है, तो बार बार 30 पनना revise नहीं कर स मज़ा आ गया, revision notes, नाम जेदो, इसका महा भॉकाल notes, कुछ भी नाम लिख दो, जो तुमारा मन करे, इसको देख के energy आए, अब इसको revise करनो और असान हो गया, next time revise पे खट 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 देखा, और इसको खुद से बनाया, तो मज़ा आएगा, इस अब चीज़ें कहीं धूडो यह अभी से prepare करो, यह prepare आप October में करते हो, यह आपका तयार रहे सारा, आपका जो ना, जितना भी ammunition है, stain gun, जितना भी आपका bomb, मैं सब लेकर चलो, बोला बारूट, last time जाके बस मारना है, दुड़ी, उड़ा देना है last time, तो अभी से त्यारी करना ही पड़ेगी, तो week में ए Last thing is distraction, but before coming to this, let us discuss कि मैंने आज आप से क्या बोला, इसके बारे में बात करते हैं, मैंने आप से बोला कि आप पास syllabus का printout होना चाहिए, आपको आज घर से निकलना पड़ेगा, printout लें जाना पड़ेगा, घर में printer है, तो घर में print करेंगे, कल सुबा लेंगे, परसो लेंगे, करना पड़ेगा आपको, NCRT की textbook आपके पास होगी ही होगी, आपको daily goal set करना होगा, रोज आपको रात में लिखना होगा, यह मेरा goal है, अगले दिन उसे complete करना होगा, ना complete होने पे आपको रोना होगा, आपको दुख होना होगा, उसे give up नी करना, अभी समझाते हैं, previous year के paper आपको खरीद के लाने पड़ेंगे, आलस में आप नहीं बैटेंगे कि इसको हम October में खरीदेंगे, November में खरीदेंगे, अभी नहीं, अभी नहीं, last में किया जाएगा, नहीं, from beginning, जो करना है, आज कर, कल का कोई वरोसा नहीं, अपने notes बनाना है, start करेंगे, शुरू से और पर ध्यान देंगे, जहां छूटेगा, खुद को डाटेंगे, और फिर सही करेंगे, attention to all subjects ऐसा नहीं है, कि इदर उदर की subject को छोड़ दिया, सिफ PCM पर ध्यान दिया, revise करेंगे, हफते में एक दिन proper revision करेंगे, और ये वाली notes जरूर बनाएंगे, अब बात करते हैं, distraction की, क सर, हम ये सब नहीं कर पाएंगे, ये तो बहुत डे सारी चीज हो गई, हमारे पास घर परिवार है, घर वाले हैं, हमारे पास दोस्ती यारी बहुत ज़्यादा है, प्यार महुंबत हो जाता है, ठीक है, हमारे पास mobile game है, PUBG है, जैसे comment आते हैं, सर, मैं PUBG नहीं छोड़ पा र छोड़ दो, इधर आप ये सपना छोड़ दो, जो आपने देखा है, इधर आप ये चीज़ छोड़ दो, everyone wants to go to heaven, but no one wants to die, सब को जन्नत में जाना है, मरना किसी को नहीं है, यह है न, 90 नंबर भी चाहिए, 95 नंबर भी चाहिए, साथ में गेम भी खेलना है, प्यार महबबत भी करना है, दोस्तियारी भी करना है, घर में भी दवदर, हलतों की बाते करने हैं, चुवे खाने हैं, और लास में नंबर भी चाहिए, तो छोड़ दो, पढ़ाई छोड़ दो, यारी सब कल लो, इसमें मैं, सर मेरे को help करी है, मैं distract हो रहा हूं, सर मैं गेम्स बहुत खेलत मैं फस गया हूं, कुछ नहीं, आप undecided इंसान हो फिर, आपने पहले खुद हम से कहा कि मेरे को 996, हमने का ठीक है जाओ, हमने का यह काम करो, तो आपने का नहीं काम नहीं कर पाएंगे, हमने हम distract होते हैं, तो ठीक है, फिर आप छोड़ दो, आपके अंदर इतनी विली नही कोई जिम्मेदार नहीं, सिर्फ आप जिम्मेदार हो, यह याद रखना मेरी बात, यही बात हम लोग मार्च और एप्रिल में नेक्स टेर कर रहे होंगे, आप responsible होगे इस साल जो भी हुआ, कोई responsible नहीं इसके लिए, don't depend on anyone, दुनिया जैसी चल रही थी, वैसी ही चलेगी, क्योंकि मैं teacher हुआ, मेरी यह job है, क्योंकि हम बच्चों को ऐसे guide करते हैं, थोड़ा सा harsh हुआ last में, बट वही सच्चाई थी, हमेशा प्यारी प्यारी बाते करना सही नहीं है, आपको सच्चाई बताना भी, मेरी responsibility है, you all are like my small brothers, बच्चे हो प्यारे तो ज़रूरी है आपको बच्चे हो हुआ, बच्चे हो सकते हुआ